अभी तक के FINANCIAL LITERACY लेक्चर में तो मैंने आपको एक बेसिक इंट्रोडक्शन दिया था तीन वीडियोस में, तीन लेक्चर्स में, कि FINANCIAL LITERACY होता क्या है। तो it covers basically everything about personal finances, right from आपके गुल्लक में पैसे बचाने से लेकर आप वॉरेन बफेट तक कैसे बन सकते हैं। बट ऐसा नहीं है कि आठ महीने का कोर्स करने के बाद आप वॉरेन बफेट ही बन जाएँगे, उसके लिए तो भाई रिस्क भी लेना पड़ेगा थोड़ा सा, उसके लिए थोड़ी सी ज्ञानबाजी और ज्यादा करनी पड़ेगी। बट ये प्रेपरेटरी स्टेज की पढ़ाई है जिससे आपको वो सब चीजें बेसिकली समझ में आने लग जाए। So in those three videos, three lectures, people must have understood कि भाई मनी मैनेजमेंट होता क्या है, आप किस तरह से पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं एंड ऑल दैट। एक रफ गो थ्रू आइडिया मैंने आपको दिया था। So this is children the text related to Securities and Exchange Board of India का पॉकेट मनी प्रोग्राम। और ये पॉकेट मनी प्रोग्राम सेबी ने स्टार्ट क्यों किया ये तो बाद में बताऊँगा, पहले आपको ये बताऊँगा कि ये सेबी होता क्या है बेसिकली। तो एवरीबडी नोज कि जब हमारे देश की हालत बहुत खराब थी तो 1991 में मनमोहन सिंह जी एक पॉलिसी लेके आए थे जिसको हम न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी ऑफ 1991 बोलते हैं। इसके पहले एक इकोनॉमिक पॉलिसी हिंदुस्तान में 1948 में बनी जो कबाड़ थी एकदम, थोड़ी सी लेस कबाड़ वाली थी 1956 वाली। And when it was thought कि भाई देश का अगर उद्धार करना है तो बहुत कुछ करना पड़ेगा, तो 1991 की इकोनॉमिक पॉलिसी एक ऐसी पॉलिसी थी जहाँ पे गवर्नमेंट ने प्रैक्टिकली चार इंडस्ट्रीज अगर हम छोड़ दें, atomic energy, railways, defence and certain heavy metals, इनको छोड़ के गवर्नमेंट ने सबको प्राइवेटाइज कर दिया कि भाई इंश्योरेंस हो गया या सो कॉल्ड ऑटोमोबाइल हो गया, टेलीकॉम हो गया, हर सेक्टर में प्राइवेट बिजनेसमैन, प्राइवेट एंटरप्रेन्योर, हम और आप भी बिजनेस कर सकते हैं। नहीं तो पहले सारे के सारे एरियाज 48 और 56 की पॉलिसी में highly reserved for some sections of the society थे, या आप बोल सकते हैं कि गवर्नमेंट ही काम कर सकती थी। तो 91 के पहले जीवन में सो कॉल्ड खतरे से बचने के लिए इंडिया में कुल एक लाइफ इंश्योरेंस कंपनी थी and that was LIC of India, और चार जनरल इंश्योरेंस कंपनीज थी। आपने नाम सुना होगा, United India, General Insurance, New India, National Insurance, ये चार होती थी। बट 91 के बाद बाढ़ आ गई इंश्योरेंस कंपनीज की इंडिया में। बैंक्स 5-10 हुआ करते थे जो गवर्नमेंटल थे, एकदम वो पाँच छाप बैंक जहाँ काम बिल्कुल ना हो आपका, एसबीआई हो गया, कैनरा बैंक हो गया एंड ऑल दैट, यही थे। ये जितना आपको आईडीबीआई, आईसीआईसीआई, एचडीएफसी नजर आता है आजकल इंडिया में, ये सब 91 के बाद की देन है बच्चों। मैकडोनल्ड्स, पेप्सी, कोका कोला, 1991 के पहले तो लोग इनको सिर्फ टीवी में एक विदेशी प्रोडक्ट के नाम पे जानते थे, but nowadays they got licence to enter into India. तो जब ढेर सारी कंपनीज, ढेर सारे बिजनेसेस इंडिया आए तो इंडिया में एम्प्लॉयमेंट लेवल बढ़ा, कंट्रीब्यूशन आया, तो देश का उद्धार होने लग गया। अब गवर्नमेंट को हैंड इन हैंड एक डर सताने लग गया कि जब बाहर से कंपनीज आएँगी तो ये अपने रिसोर्सेज कुछ तो बाहर से लेके आएँगी और कुछ इंडिया में लोगों को बोलेंगी कि हमारे बिजनेस में आप इन्वेस्ट करिए। और इन्वेस्ट करने में भाई सही तरीके भी होंगे और गलत तरीके भी होंगे। तो इन कंपनीज़ के ऊपर एक शिकंजा कसना पड़ेगा, इन कंपनीज़ के ऊपर एक मॉनिटर बैठाना पड़ेगा। तो फॉर्मेशन हुआ किसका बच्चों? सेबी। बट इस टेक्स्ट में थोड़ी सी गलती है। एक्चुअली सेबी का फॉर्मेशन जो हुआ था बच्चों, वो हुआ था <clears throat> 1988 में, जब मेरी उम्र आठ साल थी और आप लोग की उम्र तो शायद माइनस सो कॉल चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस साल चल रही होगी उस समय। गॉट it clear? आप पैदा भी नहीं होंगे उस समय। तो 1988 में सेबी का जन्म हुआ। <clears throat> बट उस समय सेबी के पास सिर्फ़ एडवाइजरी पावर्स थी, वो गवर्नमेंट को सिर्फ़ फाइनेंशियल मैटर्स में एडवाइस कर सकती थी। जैसे आपके पास एडवाइजरी पावर्स हैं, आप पापा मम्मी को बता सकते हैं ये अच्छा है ये खराब है, बट क्या आप पापा मम्मी को डिक्टेट कर सकते हैं? क्या आप पापा मम्मी को कंपेल कर सकते हैं कि नहीं अडानी पावर का ही शेयर खरीदो, नहीं एसबीआई में ही एफडी कराओ, नहीं एलआईसी की पॉलिसी खरीदो? क्या इतनी पावर है आपके पास? नो। आपके पास सिर्फ़ और सिर्फ़ एक विचारधारक पावर है, एडवाइजरी पावर है, आप एक्ट नहीं कर सकते। तो जब ये कंपनीज़ इंडिया में आई तो गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया को क्या लगा कि ये कंपनीज़ लोगों को चीट भी करेंगी कल को, ये लोगों को गलत तरीके भी बताएँगी पैसा इन्वेस्ट करने के लिए, तो प्रोटेक्टिव होना चाहिए देश को, लोगों का पैसा इस तरह से फ्रॉडलेंटली निकल ना जाए। तो गवर्नमेंट ने सेबी को और स्ट्रॉन्ग किया और 1992 में एक कानून बनाया सेबी एक्ट 1992, जिससे सेबी को बच्चों प्रैक्टिकली आप बोल सकते हैं फाइनेंशियल मैटर्स में एक तरह का हाई कोर्ट और कुछ मैटर्स में चिल्ड्रन एक तरह का सुप्रीम कोर्ट तक का स्टेटस दे दिया गया। तो अगर सेबी ने फाइंड आउट किया कि किसी ऑर्गेनाइजेशन में धांधलेबाजी हुई है, किसी ने गलत तरीके से पैसे लिए हैं, तो उसको सजा तक हो सकती है। Is that clear? और सजा इतनी भयंकर हो सकती है कि अभी रूह कांप जाए सुन के। अगर मान लीजिए सौ करोड़ रुपए का कोई घपला करता है तो उसका पच्चीस गुना आपको पेनल्टी देनी पड़ेगी। कितनी? पच्चीस गुना। गॉट it clear? और आपको सात साल तक की जेल भी हो सकती है, और जेल से छूटने के बाद भी आप फाइनेंशियल मार्केट जैसी इंडस्ट्री में कोई भी काम कर ही नहीं सकते। तो इतना भयंकर इसको राइट दे दिया गया ताकि लोगों की रूह कांप जाए अगर कुछ गड़बड़ी हो तो। हाँ सिंह साहब दी ग्रेट बताइए। इसीलिए तो बना था, क्योंकि सेबी को जब 1988 में बनाया गया तो एक ऑफ़िस टाइप का था ये, ये सिर्फ़ गवर्नमेंट को एडवाइस करता था, बट इसको और पावरफुल बनाने के लिए, क्योंकि डेमोक्रेसी है इंडिया तो भाई कोई डिक्टेटरशिप इकोनॉमी तो है नहीं, वो नॉर्थ कोरिया की तरह किम जोंग उन, उसकी ऊन खो गई थी थोड़ी सी, तो उसका नाम ऊन रख दिया लोगों ने, तो उस तरह का तो है नहीं जो बोला मान लिया जाएगा। तो डेमोक्रेसी में भाई कानून का होना बहुत जरूरी है। समझ में आ गया? जैसे कसाब को पकड़ा हम लोग ने, सबको पता था, वीडियो है, एवरीथिंग सब कुछ है कि भाई उसने इतना टेररिस्ट एक्ट किया, बट क्या हमारी गवर्नमेंट उसको सीधे फांसी पे टांग दे? 25 साल बाद, 50 साल बाद अगर रिकॉर्ड्स ना होते कि उसके ऊपर केस चला तो लोग क्या सोचते, India was a dictatorship country, हो सकता है गलत तरीके से सब पोर्ट्रे किया गया हो, इसलिए दस हजार पन्ने का जजमेंट लिखा गया, उसके ऊपर केस चला, उसकी बातें सुनी, साबित हुआ, क्योंकि कल को वर्ल्ड में कोई भी हमारे ऊपर उंगली ना उठा पाए। इसलिए रिपब्लिक में कानून का होना बहुत, डेमोक्रेसी में कानून का होना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसीलिए सेबी का एक कानून बनाया गया पहले कि कानून बना के हमने उसको और पावर दे दी गई। जैसे आपके हाथ में घर की चाबी है तो क्या आप ओनर हो गए? नो बट घर के सारे काम आप करते हैं। मान लीजिए आपकी उम्र तीस साल हो गई, पापा मम्मी की उम्र लेटर से साठ पैंसठ साल हो गई और पापा मम्मी थोड़े बूढ़े हो गए हैं तो घर की सारी ज़िम्मेदारी बच्चों है आपके ऊपर। चाबी आपके पास है, घर का खर्चा आपके पास है, दवाई किसी के लिए जानी है, अस्पताल में किसी को जमा कराना है मतलब एडमिट कराना है, सब आप मैनेज कर रहे हैं। बट जब तक आपके नाम पे वो घर रजिस्टर नहीं होगा, क्या आप उसके लीगल ओनर होंगे? नो। तो कानून का एप्लीकेशन बहुत बड़ा होता है। Is that clear? Law से बड़ा कुछ नहीं होता है। खोपड़े में बात गई कि नहीं गई? तो हो सकता है अपने घर के सबसे जिम्मेदार पुरुष हो, सबसे जिम्मेदार महिला हो, सब मैं मानने को तैयार हूँ, बट जब तक घर की रजिस्ट्री की कागज़ पे आपका नाम नहीं है, क्या कानूनन आप ओनर बनेंगे? एब्सोल्युटली not. चाहे आपने पूरा पैसा दिया, कुछ भी आप कर लीजिए, पेपर में अगर नाम होगा then only you are the true owner. तो इसीलिए 1988 में थोड़ा सा वीक था ये, तो एक पार्लियामेंट में कानून लेके आए और कानून जब बन गया तो सेबी की पावर और स्ट्रांग हो गई बेसिकली। तो इज़ दैट अंडरस्टूड? सेबी क्या था चलो पक्का? तो 1988 में वो सिर्फ़ एक एडवाइस देता था, जैसे आप अपने पापा को बोले नई कार खरीदनी, ये वाली ले लो वो वाली ले लो, बट क्या ज़रूरी पापा आपकी बात मान जाए? एब्सोल्युटली नॉट. बट दादाजी जो बोलेंगे या दादी माँ जो बोलेंगी वो बात पापा जरूर मानेंगे। खोपड़े में बात गई कि नहीं गई? Is that clear? तो आप हो गए 1988 वाले सेबी, और दादाजी और दादी माँ या मम्मी कौन हो गई? 1992 वाली सेबी। तो उनके पास रिटर्न में पावर्स थी और तीन तरह की बेसिक पावर्स थी सेबी के पास बच्चों, to protect, to promote and to regulate the market. तो अगर आपने किसी भी लेटर्स से कोटक सिक्योरिटीज और मोतीलाल ओसवाल, अपस्टॉक्स, जीरोधा, नाम सुने होंगे आपने, ये सब बिचौलिए हैं, मिडिल मैन हैं, जो आपका पैसा मार्केट तक पहुँचा देते हैं। अगर आपने पैसा लगाया, मार्केट किसी वजह से गिरी, वो सब तो हम पढ़ेंगे अगले दो चार महीने में, गॉट इट क्लियर, नुकसान हो गया तो सेबी की ज़िम्मेदारी नहीं है। बट आपका पैसा फ्रॉडलेंटली को लेके भाग गया अगर, तो सेबी की ज़िम्मेदारी है। कुछ केसेस में दस लाख और कुछ केसेस में बीस लाख तक कि आपके फंड्स का इंश्योरेंस रहता है, तो आपको सेबी पैसा दिलवा देगा, तो डरने की ज़रूरत नहीं है। बट अगर ऐसी सेफ्टी, सिक्योरिटी, प्रोटेक्टिवनेस मिले ही ना बच्चों, क्या आप पैसा इन्वेस्ट करेंगे? मैं ठेंगा इन्वेस्ट करूँगा सर पैसा। Is that clear? किसी जमाने में हमारे यहाँ स्टॉक मार्केट बच्चों सिर्फ़ दो से तीन घंटे चलता था, सिर्फ़ दो से तीन घंटे। आज सवेरे सवा नौ बजे चालू होता है और शाम को साढ़े तीन बजे तक चलता है। क्यों? क्योंकि लोग ज़्यादा हैं तो समय ज़्यादा चाहिए। सेबी ने कुछ साल पहले रूल बनाया था कि आप इसको सवा नौ बजे चालू करिए और शाम को खत्म कितने बजे करिए? पाँच बजे। सर इतना देर तक चलेगा स्टॉक मार्केट तो और बिज़नेस होगा। तो सेबी यही चाहता है। हो सकता है दस साल बाद हमारा स्टॉक मार्केट रेलवेज की तरह चौबीस घंटे चले। Is that clear? पहले लखनऊ से दिल्ली, इलाहाबाद से दिल्ली दिन में एक ट्रेन जाती थी, आज हर एक घंटे पे आपको ट्रेन मिल जाएगी। तो जैसे जैसे वॉल्यूम बढ़ेगा, पॉपुलेशन बढ़ेगी, नीड बढ़ेगी, रिफॉर्म्स आते जाएँगे। Got it clear? पहले शॉप्स को लाइसेंस होता था, सवेरे दस बजे दुकान खोली, आठ बजे बंद कर दीजिए। बट अब रिसोर्सेज है भाई, चौबीस घंटा दुकान चलाओ, सरकार कुछ भी आपको नहीं बोलेगी। नाइट मार्केट वगैरह जैसे स्टॉल्स लगते हैं। Is that clear? रात को पढ़ना है डेढ़ बजे, ज्यादा पढ़ लिए, दिमाग सूख गया, अब चलो कोल्ड ड्रिंक पीने चले नाइट मार्केट में, तो वहाँ चले गए। तो पहले क्या दस बजे के बाद कोई दुकान खुलती थी? नहीं। तो जैसे जैसे सो कॉल्ड पॉपुलेशन इवॉल्व करती है, डेवलप करती है, थिंग्स कीप ऑन चेंजिंग। तो सबको प्रोटेक्शन और प्रमोशन समझ में आ गया पक्का? अब बाजार में जो काम हो रहा है वो नियम कानून के दायरे में हो रहा है कि नहीं हो रहा, कोई फ्रॉड तो नहीं हो रहा। 2001 वाज द ईयर जिस साल मैंने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया था चिल्ड्रन। तो 2001 के पहले कुछ चीजें हिंदुस्तान में इस तरह के फाइनेंशियल मार्केट में इलीगल मानी जाती थी, इलीगल सजा थी उसके ऊपर। आज वो दुनिया का सबसे बड़ा बिजनेस माना जाने लग गया। तो मुंबई में अगर आप महालक्ष्मी रेस कोर्स में पैसा लगाएँगे तो it is not illegal, but अगर अपने मोहल्ले में आप कुत्ते और मुर्गे की लड़ाई करवा रहे हैं और उस पर पैसा लगा रहे हैं तो इट इज इलीगल। गोवा में कसिनो में आप चले जाएँ तो वो लीगल है, बट अगर इंडिया की किसी दूसरे स्टेट में कसिनो आप खोल लें तो दैट इज इलीगल, क्योंकि हर स्टेट का लॉ इसको रेगुलेट नहीं करता। तो जगह के हिसाब से, समय के हिसाब से, लोगों के हिसाब से law keeps on changing. Is that clear children? तो सेबी को इसीलिए बनाया गया था। अब सेबी को 2005 तक ये फीलिंग आने लग गई कि कंट्री में धांधलेबाजी with respect to banking system, आपने हर्षद मेहता का स्कैम सुना होगा। एक्चुअली वो स्कैम नहीं था, वो हर्षद मेहता का चतुर दिमाग था जिसने काफी लोगों की जिंदगियों को बर्बाद कर दिया। तो बोला गया भाई इनको सजा तो होनी चाहिए, तो सजा देने के लिए पहले उनको गलत साबित करना पड़ेगा, इसलिए उसको स्कैम बोल दिया गया। Reality it was not a scam, मैं आपको बताऊँगा उसके बारे में भी। वो एक तरह का बैंकिंग लूप होल था, एक तरह का बैंकिंग लूप होल। दो मिनट लूँगा आपको बताने के लिए। मेरे बैंक अकाउंट में एक लाख रुपए जमा है, मैं किसी को दस हजार रुपए की चेक काट के दे दूँ और मेरे को पता है कि वो दस हजार रुपए जो निकलेगा बैंक से वो कम से कम एक महीने के बाद ही निकलेगा, क्योंकि उस समय बैंकिंग इतनी स्लो हुआ करती थी। आज की तरह नहीं कि आपने बैंक में चेक जमा किया, एक मिनट के अंदर आपके अकाउंट में पैसा आ गया। और अगर यूपीआई या कोई दूसरे चैनल है वो तो नैनो सेकंड में पैसा चलाता है। ऐसा नहीं था बच्चों, नाइंटीज के आसपास दौर में कम से कम एक एक महीना लगता था चेक से पैसा क्लियर होने में। तो अगर आज 9 जून को मैं एक दस हजार रुपए का चेक आपको काट के दे दूँ, आप उस चेक को मेरे से लेने ही दो तीन दिन बाद आओगे मान लीजिए, फिर आप उस चेक को बैंक में अपने जमा करोगे दो चार दिन के बाद, एक हफ्ता तो इसी में निकल गया। फिर आपके बैंक वाले लिखा पढ़ी करेंगे एक दो दिन, सब कुछ मैनुअल हुआ करता था। फिर उसके बाद वो चेक मेरे बैंक में आएगा। एक चेक तो है नहीं बच्चों, दिन भर के हजारों होते होंगे। इज दैट क्लियर? सबकी नोटिंग करनी है मैनुअली। ये सारा सिस्टम क्लियर होते होते मिनिमम जल्दी से जल्दी भी पंद्रह सोलह दिन तो लग जाते थे। तो 9 जून की चेक मैंने दी आपको और पैसा आपके अकाउंट में आएगा 24 जून को। कब आएगा? तो 15 दिन तक तो वो पैसा मेरे अकाउंट से हिलेगा नहीं। ये बात हर्षद मेहता को पता थी। वो बैंक मैनेजर के पास गए, थोड़ी सी सेटिंग की उनसे, कुछ खिला पिला के, सुविधा शुल्क देकर कि ये पैसा पंद्रह दिन बाद ही बैंक से निकलेगा। बट जिस इंसान ने चेक काटी है उसके अंदर तो एक डर है, हो सकता है कल ही निकल जाए पैसा, हो सकता है चार दिन बाद निकले। बट बैंकिंग सिस्टम का रूल था बारह पंद्रह दिन महीने भर तक तो पैसा रहेगा ही रहेगा। मेरी बात सुनाई पड़ रही है सबको, समझ में आ रही है? पक्का? तो अब ये पैसा जब बैंक में था तो हर्षद मेहता जी ने मैनेजर साहब से क्या बोला, ये दस हजार हमको दे दो, हम बारह दिन बाद ये पैसा तुमको वापस लौटा देंगे और दस हजार का बारह हजार देंगे। अब कोई दस दिन में बीस परसेंट इंटरेस्ट देता है क्या? नहीं देता। ये पैसा हर्षद मेहता जी बैंक से लिया करते थे और कहाँ लगाते थे? स्टॉक मार्केट में जाकर। तो स्टॉक मार्केट में तो वही सारा खेल पैसे का है। तो वहाँ पे जब ये पैसा आता था, he used to buy shares of companies जिनके शेयर का भाव कितना था? पचास पैसा, पच्चीस पैसा, एक रुपए। Is that sir इतना सस्ता भी शेयर आता है? हाँ, दस और बारह रुपए शेयर तो आज भी मिलेंगे, अच्छी अच्छी कंपनी से शेयर आपको मिल जाएँगे इतने पैसे में। तो पचास पैसे का शेयर ये बाजार में खरीदने गए। तो मान लीजिए थोड़ी देर के लिए, मैं इतना लायक तो नहीं हूँ, बट मान लीजिए कि मैं हर्षद मेहता हूँ और मैंने अपने बीस पच्चीस FINANCIAL LITERACY के स्टूडेंट्स को एक एक लाख रुपए दे दिया और बोला जाओ मार्केट में शेयर खरीद के आओ। उस समय सिस्टम मैनुअल हुआ करता था पूरा। आप आज गए, पचास पैसे का शेयर जितना मिला उतना बटोर के ले आए। सर पैसा कहाँ से आया? ये तो मैंने पहले ही बताया पैसा कहाँ से आया, बैंक से। और बैंक में मेरे जैसे को क्या लग रहा है कि मेरा चेक क्लियर होने वाला है तो पैसा अभी रखो। और जिसको मैंने चेक काट के दिया है वो अभी अगर चेक बैंक को जमा कर भी देता है, क्या तुरंत पैसा आएगा बच्चों? नहीं आएगा। तो दस पंद्रह दिन तक तो पैसा बैंक में रहेगा और वो चेक घूमती रहेगी। Is that clear? अगले दिन फिर मैंने बैंक से पैसा लिया और अपने स्टूडेंट्स को दिया, जाओ शेयर खरीदो। तो हर दिन जब ये शेयर खरीदेंगे, शेयर खरीदेंगे, शेयर खरीदेंगे, तो जिससे शेयर खरीद रहे हैं वो भी समझ जाएगा that they are coming daily and buying the share. Yes और नो चिल्ड्रन? तो आज जो शेयर पचास पैसे का मिला, कल वो कितने का मिला? साठ पैसे का, परसों पचहत्तर पैसे का, फिर एक दिन एक रुपए का। हो सकता है दो महीने बाद इस शेयर का भाव कितना हो गया? पचास पैसे से पंद्रह रुपए। समझ में आ गया? तो जब हम कोई भी चीज खरीदने जाते हैं तो सामने वाला हमारी नीड और इंटेंशन देखता है। वो देख रहा है कि इनकी गरज ज्यादा है, तो कल जो उस दाम पे शेयर दिया था आज हम उसका दाम, हमें भी कोई समझता नहीं, पैसा तो गंगा जी के पानी की तरह फोकट में मिल ही रहा है। Is that clear? तो इस तरह से पैसे की व्यवस्था होती थी। लोगों को क्या लगता था, ये टेररिस्ट फंडिंग हो रही है, इतना पैसा इनके पास आ कहाँ से रहा है? किसी के पास इतना दिमाग गया ही नहीं कि इस सिस्टम से पैसा आ रहा है। Are people understanding what I am saying और नॉट? आपके घर वाले घर से गए, समझ में आ गया? आपने सोचा कि पंद्रह दिन बाद पापा मम्मी वापस आएँगे, जितना आटा रसोई में और स्टोर में रखा था सबको गूंद के रोटी बना के आपने बेचना चालू कर दिया। और जब मम्मी पापा पंद्रह दिन बाद आएँगे तो एक दिन पहले बाजार से जाके दस किलो आटा ला के रख देना। मम्मी क्या लगेगा कौन सा आटा है ये?
वही वाला, बट ये वो वाला नहीं है। और आप तो पैसा कमा रहे हैं और मम्मी सोच रही है टेररिस्ट फंडिंग हो रही है और आपका तो खेल ही दूसरा चल रहा था। Is that clear? तो पचास पैसे का शेयर जिस कंपनी का था, दो महीने बाद बढ़ के उसकी वैल्यू कितनी हो गई? पंद्रह रुपए। तो daily he used to send his person to the market, जाओ जितना मिले खरीद के ले आओ, खरीद के ले आओ। तो कभी पचास पैसा, कभी साठ पैसा, कभी पचहत्तर पैसा, कभी एक रुपए, दो रुपए, बढ़ के दो तीन महीने में कितना हो गया? पंद्रह। One fine morning they go again to the market and say आज खरीदना नहीं, आज बेचना है। पूछा गया पर्सन से क्या भाव चल रहा है? भाई आज तो सत्रह रुपए का भाव है, ठीक है हमारे पास इतने शेयर हैं, ये लो खरीद लो। अब जिनसे शेयर हम डेली खरीदा करते थे, जो पचास पैसे से लेकर पंद्रह रुपए तक गया, आज वो कितना हो गया? सत्रह। और उन मिडिल मैन ब्रोकर्स को क्या लग रहा है, जैसे डेली खरीदने आ रहे थे वैसे कल फिर आएँगे, और इस रात की सुबह नहीं है। अब हमने अपने पूरे शेयर जो पचास पैसे के खरीदे थे वो भी सत्रह रुपए में बेचे, जो साठ पैसे खरीदे थे वो भी सत्रह में, जो पचहत्तर पैसे खरीदे थे वो भी सत्रह में, जो एक रुपए खरीदे वो भी सत्रह में, और जो पंद्रह रुपए खरीदे वो भी सत्रह में। और हमारे साथ जिन्होंने खरीदे थे, जो लोग देख रहे हैं भाव बढ़ रहा है तो वो भी खरीद रहे हैं, बट उनको नहीं पता कि भाव क्यों बढ़ रहा है, उन्होंने ही बेच दिए। तो हमने अपना पचास पैसे का सामान अगर पंद्रह रुपए, सत्रह रुपए में बेच दिया, कितना कमा लिया? साढ़े सोलह रुपए। अगर ऐसे एक लाख शेयर हमारे पास हो तो साढ़े सोलह लाख तो सिर्फ यही कमाई है हमारी, और कितनी हमने करोड़ों की कमाई की होगी सोचिए। और जो स्टॉक ब्रोकर हमें कल तक शेयर बेचता था, जिसकी प्राइस स्टार्ट होती थी पचास पैसे से, गई सत्रह रुपए तक, ही is thinking कल फिर आएँगे, कल इनको अट्ठारह में बेचेंगे, बट कल हम आएँगे ही नहीं। नहीं समझे? नहीं समझे इस बात को? तो ये कहानी हर्षद मेहता ने की थी, और करोड़ों रुपए, मतलब he used to be called as the highest tax payer of the country. करोड़ों रुपए उस जमाने की कमाई थी इसकी, जब लोग चिंदी चोर की तरह सौ और दो सौ में बात करते थे। तो it was a banking loophole basically. उसके बाद फिर बैंकिंग लॉस को थोड़ा स्ट्रॉन्ग किया गया कि भाई बैंक वाले अपना पैसा किसी को भी नोइंगली अननोइंगली स्टॉक मार्केट या इस तरह की स्पेक्यूलेटिव एक्टिविटीज के लिए लेंड कर ही नहीं सकते। और जब एक बार ढेर सारा पैसा आ गया, कमा लिया, फिर अपनी कमाई लगाने लग गए। फिर अब इन्होंने सोचा कि कैसे बचा जाए, तो ये पकड़े हिंदुस्तान के सबसे बड़े लॉयर को, राम जेठमलानी जी को, और उन्होंने ज्ञानबाजी की इनके साथ कि एक काम करो, एक ब्रीफकेस में पैसा भरो ढेर सारा और चलो साउथ ब्लॉक नॉर्थ ब्लॉक, और कह देंगे पीएमओ से मिलने गए हैं। बस वहाँ कैमरे में या लोगों की नजरों में आ जाए कि हम मिलने गए हैं, हम फंसेंगे तो साबित कर देंगे कि हम पीवी नरसिम्हा राव जी को घूस देने गए थे, क्योंकि उन्होंने बोला था घूस देखो तो हम छुड़ा लेंगे। सिर्फ सीन क्रिएट किया फालतू का, कुछ ऐसा था ही नहीं। समझ में आ गया? और जब आप सरकार का दरवाजा खटखटाएँगे और चुकोटी काटेंगे तो सरकार तो नहीं छोड़ेगी आपको। Is that clear? फिर इन भाई साहब को जेल वेल करा दी गई एंड ऑल that. खोपड़े में बात गई। और ये कोई एमबीए, एमटेक और बीटेक नहीं था, एक नॉर्मल इंसान था, बस खोपड़ी घूम गई।
सर सर इन्होंने भी कभी लॉस सफर करा होगा तो वो क्या तो फिर वो कैसे रीपे?
हाँ, बहुत लॉस सफर किया होगा।
करे बैंक।
कहीं से लॉस हुआ तो कहीं प्रॉफिट हो गया, फिर किसी दूसरे बैंक के पास गए, इसकी टोपी उसके सर आईटीयूएस सुना ना आपने आईटीयूएस एक बैंक से पैसा लिया, दूसरे को लौटा दिया, फिर उसका देने के लिए तीसरे से लिया, और उस समय तो इतना था ही नहीं। तो सुचेता दलाल जी एक थी जर्नलिस्ट जिन्होंने ये गड़बड़ी पकड़ी थी और न्यूज़पेपर में छाप दी थी। ये पूरा आपने उस मूवी में देखा होगा, स्कैम मूवी जो थी, उन्हीं के ऊपर बनी थी पूरी।
पूरी मूवी सही थी मतलब
मूवी में 95 परसेंट ज़्यादा चीज़ें एकदम सही दिखाई गई थी। गॉट इट क्लियर समझ में आ गई बच्चों बातें सबको?
तो तेलगी स्कैम भी था।
तेलगी तो जूस बेचता था, वो और बड़ा कलाकार था, स्टैम्प पेपर ही डुप्लीकेट छाप दिया। कह रहे नोट में तो लोग पकड़े जाएँगे, स्टैम्प पेपर में कौन पकड़ेगा? वो भी ऐसे ही पकड़े गए थे, वो भी ऐसे ही पकड़े गए थे। सरकार ने देखा कि घरों की रजिस्ट्रियाँ तो हो ही रही हैं, लोगों के बीच में कॉन्ट्रैक्ट्स हो ही रहे हैं, ये स्टैम्प पेपर की सेल क्यों डाउन हो गई? तो जब सरकारी ऑफिसर्स मार्केट गए, जो लोग स्टैम्प पेपर देखते थे उनसे पूछे, भाई आजकल तुम स्टैम्प पेपर हमसे नहीं खरीद रहे हो? हाँ वो वहाँ से आजकल आ रहा है। तो स्टैम्प पेपर लिया गया, तो बीच में जो वाटर मार्क होता है अशोक की लाट बेसिकली वो उसमें ही नहीं, तो मतलब ये डुप्लीकेट स्टैम्प पेपर था। जो एक रुपए की पोस्टल स्टैंप आती गांधी जी की, कितनी वो बाज़ार में डुप्लीकेट छपती थी किसी जमाने में। बट उसमें फ़र्क क्या होता था, नॉर्मल में तो आप पीछे पानी लगा के चिपका देंगे, इसमें लई लगानी पड़ती थी। गॉट it clear? तो स्टैंप एक्चुअली है क्या? You buy it from the government department, आप चिट्ठी पे चिपकाते हो और उसके बाद आप चिट्ठी डिस्पैच करते हो, तो एक तरह से आप गवर्नमेंट को क्या पे कर रहे हो? फ़ीस पे कर रहे हो। तो अगर मैंने आपसे एक करोड़ की प्रॉपर्टी ली, गवर्नमेंट कह रही है उस पर सात लाख रुपए फ़ीस है, तो हम सात लाख रुपए गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में जमा करते हैं और एक हमको स्टैम्प पेपर मिलता है। समझ में आ गया? तो स्टैम्प पेपर उस जमाने में तो छप के आते थे और मैनुअली मिलते थे, आजकल तो ई स्टैम्प चलता है, इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल स्टैम्प हो गया आजकल। ओके, तो अगर आपने सात लाख रुपए गवर्नमेंट को फ़ीस देनी है, स्टैम्प पेपर के ऊपर मान लीजिए सौ रुपए अगर लिखा है, तो आपको इस तरह के हज़ार रुपए लिखा है, तो इस तरह के आपको सात सौ कागज़ लेने पड़ते थे। समझ में आ गया? तो इस तरह से वहाँ फ़ीस जमा होती थी। तो stamp paper is just like a way to pay fee to the government. तो सरकार का स्टैम्प पेपर बिकना ही बंद हो गया। उन्होंने सोचा स्टैम्प पेपर बिक कहाँ से रहा है, तो पता लगा चालीस हज़ार करोड़ का घोटाला था, और तब भी देश टनाटन चल रहा है। बारह हज़ार करोड़ वो विजय माल्या और कौन कौन लेके भागे हुए हैं। तो देश में रिसोर्सेज बहुत हैं, ऐसे थोड़ा इसको सोने की चिड़िया बोला जाता था। खैर, अंडरस्टूड एवरीबॉडी? तो सेबी ने 2005 में इस बात को रियलाइज़ किया कि भाई अगर हम लोगों को ज्ञान नहीं देंगे तो लोग इस तरह की बेवकूफियों में हमेशा फंसते रहेंगे, तो इस चंगुल से लोगों को छुटाना बहुत ज़रूरी है। Then they came up with the financial literacy module children. तो सेबी ने 2005 में अपना एक इंस्टीट्यूट सेटअप किया called as National Institute of Securities Market. तो ये इनका पॉकेट मनी प्रोग्राम है जो इंडिया के काफ़ी स्कूल्स में, साउथ इंडिया वगैरह में चलता है। नॉर्थ में उतना प्रेवलेंट है नहीं, क्योंकि लोगों का पढ़ाई लिखाई इसको ज़्यादा मन है नहीं यहाँ पे। अभी आपने नीट का रिज़ल्ट देखा होगा तो राजस्थान, एमपी के टॉपर तो ढेर सारे नज़र आए होंगे, यूपी वाले भंडारे में ही बिज़ी हैं अभी कि थोड़ा भंडारा करवा लें, मंदिर मस्जिद बनवा लें, ये सब तो मिथ्या है, होता रहेगा। Is that clear?
Is that clear? सबको समझ में आ गया? चलिए, तो व्हाट इज सेबी क्लियर हो गया सबको? व्हाट इज एनआईएसएम ये भी क्लियर हो गया। एनआईएसएम के तो इतने धमाकेदार प्रोग्राम है, एक साल का प्रोग्राम है जिसका नाम एमबीए नहीं है बच्चों, बट एमबीए से दस गुना सैलरी आपको मिल सकती है उन प्रोग्राम से करके। Got it clear? After graduation basically. Will keep on telling, not to worry at all. तो यहाँ तक कोई क्वेरी है तो लोग पूछ सकते हैं मेरे से भाई। ऐसे ढेर सारे लोग हिंदुस्तान में आए, एक हर्षद मेहता जी नाइनटीज में थे, एक केतन पारिख जी थे, उन्होंने यही धांधलेबाजी कैलकाटा स्टॉक एक्सचेंज में की थी। बट अब ये सब धांधलेबाजी करना मुश्किल ही नहीं, नहीं पूरा नामुमकिन नहीं है, थोड़ा बहुत आज भी मुमकिन है, प्रोवाइडेड अगर आपके पास पैसे हैं तो आप मार्केट को थोड़ा सा डोमिनेट कर सकते हैं। Got it clear? But again it is very difficult children. तो पॉकेट मनी प्रोग्राम समझ में आ गया सेबी क्यों चला रहा है इंडिया में? चलिए, तो किसी को भी फोटो मैच करने की जरूरत नहीं है। So it is a financial literacy initiative by Securities and Exchange Board of India and National Institute of Securities Market. NISM का एक और प्रोग्राम चलता है चिल्ड्रन, सो कॉल्ड, इसको financial education and securities market बोलते हैं, और ये प्रोग्राम स्कूल स्टूडेंट्स के लिए होता है और स्कूल के बच्चे अपने स्कूल के थ्रू इसको रजिस्टर कर सकते हैं। फ्री प्रोग्राम होता है, एक आपको एग्जाम देना होता है और इस एग्जाम का नाम होता है एन फ्लैट। क्या एग्जाम होता है? National Financial Literacy Aptitude Test. Prizes ranges from rupee two thousand to laptops and gold coins, free of cost. वही पढ़ाई मैं आपको करा रहा हूं बेसिकली। इज दैट क्लियर? जो आपको इस मॉड्यूल में मिलेगा यही सब इस एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए, तो सबको ये कहानी समझ में आ गई बच्चों? तो ये कंटेंट सेबी का है चिल्ड्रन, सारा कॉपीराइट सेबी के पास है, बिल्कुल परेशान मत होइएगा। दो तरह के सेशंस आपको यहाँ पे मिलेंगे, एक स्टूडेंट सेशंस हैं और एक फैमिली सेशंस हैं। फैमिली सेशंस हम बाद में करेंगे, पहले हम स्टूडेंट सेशंस करेंगे। हर सो कॉल्ड कंट्री में FINANCIAL LITERACY का जो ज्ञान है चिल्ड्रन, वो इन आठ मॉड्यूल्स में ही डिवाइडेड है। ओके, सबसे पहला मॉड्यूल है money matters, thereafter budgeting, thereafter investment, basis of banking, talking about, uh, stocks, stocks के अलावा वाइडर स्पेक्ट्रम ऑफ इन्वेस्टमेंट क्या हो सकता है, and some people also do what is called as borrowing. तो ये प्रोग्राम तो सेबी ने बहुत पहले स्टार्ट किया था। इसी लाइन में बच्चों 2007 में सेबी ने डायरेक्ट किया इंडिया में मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स को कि आप एक ऐसा प्रोग्राम चलाइए जो स्कूल एजुकेशन का पार्ट बन जाए। ये तो भाई किसी स्कूल में चलता है, किसी में नहीं चलता, बट एक special school education programme focused towards stock market होना चाहिए। तो 2007 में CBSE with national stock exchange मिल गया और इन्होंने एक प्रोग्राम लॉन्च किया children, titled as फाइनेंशियल मार्केट्स मैनेजमेंट काफी इंडिया में स्कूलों में चलता है। और ये प्रोग्राम कोर फोकस जो करता है it is towards stock market only चल रहे हैं। बट जो FINANCIAL LITERACY है चल रहे हैं, वो स्टॉक मार्केट से भी कहीं ज्यादा चीजें फोकस करता है। तो एफएमएम के प्रोग्राम काफी स्कूल में चलते हैं इंडिया में, तो वहाँ पे बेसिकली टुवर्ड्स स्टॉक मार्केट ही सब कुछ पढ़ाया जाता है, ना कुछ दाएँ ना कुछ बाएँ। But this cover somewhat much more than that. खोपड़े में बात गई, समझ में आ गया? चलिए, और नियरेस्ट अगर मैं प्रयागराज सिटी की बात करूँ, सबने बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का नाम तो सुना ही होगा चल रहा है। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में 2009 से B Com honours in financial market management का कोर्स आपको मिल जाता है पढ़ने को। Got it clear? तो ये सब कोर्सेज इसीलिए चलाए जा रहे हैं because need of the hour यही है चल रहे हैं। लॉजिक समझ में आ गया? नॉर्मल बीकॉम करते के तो बस शादी कर सकते हैं आप, और उसके अलावा कुछ नहीं कर पाएँगे। इससे कुछ स्किल आती है आपके अंदर। ओके, चलिए, तो अपनी इस बुक को आप सब बच्चे ओपन कर लें। चलो सब बच्चे ओपन कर लें। स्टार्टिंग का टेक्स्ट तो टाइम पास है, वो आप पढ़ ही लेंगे। और आ जाइए अपने पहले चैप्टर पे, that is money matters children.